नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के अफसरों को 10 से 12 जुलाई तक दिल्ली के एक्सपर्ट देंगे ट्रेनिंग। Jharkhand विधानसभा के विधायी शोध संदर्भ प्रशिक्षण कोषांग द्वारा Jharkhand के प्रशासनिक पदाधिकारियों के लिए तीन दिवसीय प्रशिक्षण आयोजित कराने को लेकर शुक्रवार को Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने अपने कार्यालय कक्ष में मंत्रिमंडल समन्वय सचिवालय के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। 10 से 12 जुलाई तक यह तीन दिवसीय प्रशिक्षण सह सेमिनार सरकार के सभी विभागों के पदाधिकारियों के लिए आयोजित कराई जा रही है। इसमें सभी विभाग के एक भारतीय प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी, एक राज्य प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी एवं एक सचिवालय संवर्ग के पदाधिकारी भाग ले सकेंगे। कार्यक्रम का मुख्य विषय विधि निर्माण की प्रक्रिया एवं कार्यपालिका का दायित्व होगा। इस कार्यक्रम में पीआरएस लेजिस्लेटिव नई दिल्ली एवं अन्य विधि विशेषज्ञों से रिसोर्स पर्सन के रूप में सहयोग लिया जाएगा। पटना में हेमंत सोरेन बोले, एक नए समूह की देखे झलक। बिहार की राजधानी पटना में शुक्रवार 23 जून 2023 को विपक्षी पार्टियों के नेताओं का जुटान हुआ। इस बैठक में 15 पार्टियों के नेता एक साथ 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को घेरने को लेकर मंथन किए। इस बैठक में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी शिरकत किए। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि अनेकता में एकता के बीच पड़ी दरारों को दुरुस्त करना जरूरी है। उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि अलग अलग विचारधारा के लोग एकजुट हो रहे हैं। Cm Hemant ने कहा है कि यह एकजुटता आने वाले समय में मील का पत्थर साबित होगा। उन्होंने कहा कि एक नए समूह की पहली झलक आप देख रहे हैं। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि सदियों से दुनिया ने माना है कि अनेकता में एकता में भी दरारें पड़ने लगी है तो कहीं न कहीं उसको दुरुस्त करने का काम किया जाएगा। आज अलग अलग विचारधारा के लोग यहाँ उपस्थित हुए हैं। जमशेदपुर के मान सिंह मांझी की पुस्तक नेने पेटे को मिला साहित्य अकादमी का बाल साहित्य पुरस्कार। साहित्य अकादमी ने बाल साहित्य पुरस्कार 2023 की घोषणा कर दी है। संताली भाषा के लिए यह पुरस्कार मान सिंह मांझी को मिला है। बता दें, जमशेदपुर के रहने वाले मान सिंह मांझी की पुस्तक नेने पेटे को यह प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला है। यह लघु कहानियों की पुस्तक है जिसने इस बार ज्यूरी का दिल जीता है। संताली भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार के लिए ज्यूरी के सामने आठ पुस्तकें आई थी। इनमें नेने पेटे को सर्वसम्मति से पुरस्कार के लिए चुना गया। लघु कथाओं की यह पुस्तक वर्ष 2018 में लिखी गई थी। अब तक पांच पुस्तकें लिख चुके मान सिंह मांझी को शुक्रवार को जब फोन पर बताया गया कि उन्हें साहित्य अकादमी के प्रतिष्ठित बाल साहित्य पुरस्कार के लिए चुना गया तो उन्हें पहली बार विश्वास ही नहीं हुआ। बाद में उन्होंने अकादमी की प्रेस विज्ञप्ति देखी तो यकीन हुआ कि उन्हें ही पुरस्कार मिलेगा।
Jharkhand के सरकारी स्कूलों की शिक्षण व्यवस्था में आएगा सुधार। शिक्षा में व्यापक सुधार को लेकर उपायुक्त आदित्य रंजन की पहल से जिले में संचालित प्रोजेक्ट रेल व प्रोजेक्ट इम्पैक्ट जल्द ही पूरे Jharkhand में लागू होगा। कोडरमा में इस अभियान का स्कूली शिक्षा व्यवस्था में जबरदस्त सुधार हुआ है। पिछले दो सालों से जैक बोर्ड के दसवीं परिणाम में कोडरमा शीर्ष पर रहा है। इसको लेकर डीसी ने राज्य के सभी जिलों के एडीपीओ को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से प्रशिक्षण दिया। बता दें, जेईपीसी Ranchi के सभागार में राज्य के सभी जिलों के एडीपीओ जुटे थे। इस दौरान उपायुक्त ने कोडरमा जिले के सरकारी विद्यालय के बच्चों के संपूर्ण विकास के लिए चलाए जा रहे प्रोजेक्ट रेल और प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के बारे में संपूर्ण जानकारी दी है। dumka के मसानजोर डैम में एक ही परिवार के तीन डूबे। Jharkhand के dumka जिले के मसानजोर डैम में बड़ा हादसा हो गया है। यहां शुक्रवार की दोपहर नहाने गए एक ही परिवार के तीन सदस्य डैम में डूब गए, जिनकी पहचान रंजीत पुजहर, उनका चार वर्षीय पुत्र अरुण पुजहर और छह वर्षीय पुत्री सीपी पुजहर के रूप में हुई है। बता दें, रंजीत अपनी पत्नी निशा पुजहर एवं पुत्र अरुण व पुत्री सीपी के साथ डैम में नहाने गया था। उनकी पत्नी निशा डैम के किनारे पत्थर पर कपड़ा साफ करने लगी और रंजीत अपने पुत्र और पुत्री के साथ ट्यूब पर बने मचान पर बैठकर डैम में नहाने चला गया। इसी दौरान ट्यूब असंतुलित हो गया और तीनों गहरे पानी में डूब गए। घटना की सूचना मिलने पर मसानजोर पुलिस की मदद से डैम से छह वर्षीय पुत्री सीपी पुजहर का शव बरामद किया गया, जबकि शेष दो की तलाश जारी है। Jharkhand में 24 से 26 जून के बीच होगी भारी बारिश। Jharkhand में मानसून ने एक सप्ताह की देरी से 20 जून को दस्तक दी है और इसकी रफ्तार धीमी है। यही वजह है कि अभी तक राजधानी Ranchi में मूसलाधार बारिश देखने को नहीं मिली। और मौसम विभाग ने कहा है कि अगले दो से तीन दिनों में उत्तरी छोटा नागपुर के कई जिलों सहित Ranchi में भी झमाझम बारिश होगी। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के मुताबिक संताल परगना के रास्ते प्रवेश कर चुका मानसून 24 से 26 जून तक पूरे राज्य में बारिश कराएगा। अब तक संताल परगना के साहिबगंज, पाकुड़, गोड्डा, dumka और देवघर जैसे जिलों में मानसून की अच्छी बारिश हुई। इस बारिश ने जून के पहले सप्ताह से ही जारी लू और भीषण गर्मी से राहत दी है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले तीन दिनों में राज्य के अधिकांश हिस्सों में भारी बारिश होगी। वहीं बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में कई जिलों में मूसलाधार बारिश हुई है। चार जुलाई को जेएमएम की बड़ी बैठक। चार जुलाई 2023 को Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शिबू सोरेन ने केंद्रीय समिति सदस्यों, सभी जिला अध्यक्षों, जिला सचिवों की बैठक बुलाई है। इस बैठक में मुख्यमंत्री और पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन भी मौजूद रहेंगे। इस बैठक की अहमियत का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि संगठन विस्तार के साथ साथ पार्टी 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर भी जिला स्तर के पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के विचार से रूबरू होगी। पटना में नीतीश कुमार के आह्वान पर बुलाई संयुक्त विपक्ष की बैठक में आए विचारों को भी केंद्रीय समिति के सामने Cm Hemant सोरेन रखेंगे।
Ranchi के रिम्स में बढ़ेगी चिकित्सा सुविधाएं, 24 घंटे रहेंगे डॉक्टर। रिम्स के प्रभारी निदेशक प्रोफेसर आर के गुप्ता ने कहा है कि जल्द ही रिम्स में बदली हुई व्यवस्था दिखेगी। 24 घंटे डॉक्टर रहेंगे, सुरक्षा व्यवस्था सख्त होगी। मरीजों को सभी चिकित्सा सुविधाएं मुहैया कराने, डॉक्टरों व नर्सों को उपस्थिति व दवा को उपलब्धता को लेकर उन्होंने विस्तृत जानकारी दी है। शुक्रवार के वे प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर हीरेंद्र बिरुआ, उपाधीक्षक कर्नल शैलेंद्र त्रिपाठी, चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर राकेश कुमार और पीआरओ डॉक्टर रंजीव रंजन मौजूद थे। रिम्स के प्रभारी निदेशक डॉक्टर आर के गुप्ता ने कहा है कि इमरजेंसी एवं ट्रामा सेंटर में सुधार के लिए 18 वेंटिलेटर और सभी ऑक्सीजन पॉइंट को चालू कर दिया गया है। Jharkhand के कृषि विभाग में बड़े पैमाने पर ट्रांसफर पोस्टिंग। शुक्रवार का दिन Jharkhand सरकार के ट्रांसफर पोस्टिंग का रहा। बता दें, राज्य सरकार ने जहां कृषि विभाग के 25 कृषि पदाधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है, वहीं 9 पदाधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया। दूसरी ओर सरकार ने Jharkhand प्रशासनिक सेवा के 8 अधिकारियों का तबादला किया है। बता दें, इसमें Jharkhand के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने राज्य के 25 कृषि पदाधिकारियों का तबादला किया, वहीं 9 पदाधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार दिया है। इस संबंध में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की ओर से सूचना जारी की गई है। कुएं में उतरे 10 साल के मासूम की जहरीली गैस से मौत। Jharkhand के गोड्डा जिले के ललमटिया में 40 फीट गहरे कुएं की सफाई करने के लिए उतरे 10 वर्षीय मासूम मसूद अंसारी की जहरीली गैस से दम घुटने से मौत हो गई। घटना ललमटिया राजमहल परियोजना के खनन प्रभावित पुनर्वास स्थल बड़ा भोड़िया गांव की है। यहां शुक्रवार सुबह 10 बजे उक्त गांव के मफीजुद्दीन अंसारी का 10 वर्षीय पुत्र मसूद अंसारी अपने पिता के साथ कुएं की गंदगी साफ करने उतरा था। कुएं में उतरने के बाद ही मसूद और पिता का दम घुटने लगा। धन्यवाद।